हेलो नमस्कार साथियों, आपका स्वागत है Naveen gk gs channel पे। BCECE का जो है offline counselling जो है स्टार्ट हो चुका है, जल्दी देख लीजिए willingness कैसे सबमिट करना है। आप सभी स्टूडेंट, ये जो होगा लास्ट चांस होगा सभी स्टूडेंट के लिए। जो भी स्टूडेंट जिस कोर्स के होंगे उस हिसाब से जो है सबमिट करेंगे। ज्वाइंट के जो कैंडिडेट होंगे ज्वाइंट में सबमिट करेंगे और जो एग्रीकल्चर के होंगे एग्रीकल्चर यानी कि दोनों का जो है डेट जारी कर दिया गया है और willingness submit करने के बाद जो है लिस्ट जारी होगा। तो पहले तो सबसे पहले आप जो है willingness submit कर दीजिए जिस भी कोर्स के हैं। तो चलिए देखते हैं कैसे सबमिट करना है। अगर चैनल पे पहली बार आते हैं तो ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा, जिससे कि आने वाला वीडियो का नोटिफिकेशन आपको मिलता रहे। कोई भी अपडेट आएगा आपको चैनल के माध्यम से बताया जाएगा। ऐसे संपर्क कर पाना संभव नहीं होगा, लेकिन चैनल से जुड़े हुए रहिएगा तो आपको तुरंत पता चल जाएगा। तो चलिए देखते हैं कैसे सबमिट करना है willingness. तो आपको सबसे पहले आ जाना है ऑफिशियल वेबसाइट पे, bcece का जो है ऑफिशियल वेबसाइट, वहाँ पर आ जाना है। और उसके बाद आप यहाँ पर देखेंगे, जो यहाँ पर देखिए ऑनलाइन एप्लीकेशन फॉर्म सेक्शन में जो है, यहाँ पर आप आएंगे थर्ड नंबर में जो दिया गया है, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं थर्ड नंबर में, फोर्थ नंबर में जो भी स्टूडेंट जिस कोर्स के होंगे, एग्रीकल्चर के एग्रीकल्चर के, ज्वाइंट के ज्वाइंट के, मतलब जो भी कोर्स के होंगे अपने कोर्स अनुसार जो है यहाँ पर देखेंगे। और उसके बाद जो है willingness submit करेंगे। तो willingness submit करने का प्रोसेस जो है आपका, चलिए देखते हैं। डेट ऑफ बर्थ डालना है और जो आईडी था उसको डाल करके जो है सबमिट करना है। तो कैसे करना है तो चलिए देखते हैं, इस पर क्लिक करते हैं और उसके बाद देखते हैं क्या ऑप्शन आता है। तो आप देखिए यहाँ पर जो है इस तरह से आपको रोल नंबर डालना होगा और उसके बाद जो है डेट ऑफ बर्थ, ठीक है। तो जो भी आपका रोल नंबर होगा रोल नंबर डालेंगे, उसके बाद डेट ऑफ बर्थ डालेंगे, ठीक है। तो जो भी आपका रोल नंबर होगा फिलअप कीजिएगा और डेट ऑफ बर्थ जो होगा अपने अनुसार जो है फिलअप कर लीजिएगा। और उसके बाद जो है शो रैंक होगा और शो होने के बाद जो भी है तो उसके बाद आपको सबमिट कर देना है। और जब शो हो जाएगा तो उसके बाद आपको सबमिट करने के बाद जो है ऑप्शन आईडी दिया जाएगा। तो वो आईडी कैसे दिया जाएगा वो देख लीजिए। तो आपको जो है willingness submit करने के बाद जो है ऑप्शनल आईडी इस तरह से जो है आपका शो होगा, ठीक है। ऑप्शनल आईडी जो भी हो आपका शो होगा, ठीक है। तो आप अपने अनुसार जो है सबमिट कर दीजिए, अभी अर्जेंट है आप सभी को करना। और जी ये देख लीजिए, ये जो है ऑनलाइन willingness submit करने का डेट कब से है, एक दो दो हज़ार बाईस से लेकर के छः दो दो हज़ार बाईस तक जो है आपका willingness submit करेंगे तो जो है प्राप्त किया जाएगा, ठीक है। और उसके बाद जो है आप जो भी कैंडिडेट सबमिट करेंगे उसके अनुसार जो है वेबसाइट पर जो है आठ दो 2022 को जो है जारी कर दिया जाएगा। यानी कि जो जो भी स्टूडेंट अप्लाई कर देंगे, सबमिट कर देंगे, उसके बाद जो है मेधा क्रम सूची जो है जारी किया जाएगा आठ दो दो हज़ार बाईस को। तो ये तो समझ गए होंगे आप सभी स्टूडेंट, तो फटाफट सबमिट कर दीजिए और, और भी जानकारी जो है नेक्स्ट वीडियो के माध्यम से जो है आपको बताया जाएगा। ठीक है, तो चलिए वीडियो देखने के लिए धन्यवाद। Thank you so much watching this video.